दोस्तों Realme के लिए दो हज़ार उन्नीस का जो साल है ना काफ़ी अहम रहा है, क्योंकि इस साल इन्होंने काफ़ी सारे फ़ोन लॉन्च किए हैं और जितने भी फ़ोन लॉन्च किए हैं लगभग सारे फ़ोन को यूजर्स ने, पब्लिक ने काफ़ी पसंद किया है। बहुत सारे फ़ोन इनके जो है सेल हुए हैं और इसी साल इन्होंने अपना फ्लैगशिप फ़ोन भी लॉन्च किया Realme X two Pro नाम से, वो भी काफ़ी हद तक मार्केट में जो है चल रहा है। बहुत सारे लोग जो है इसको पसंद भी कर रहे हैं। और साल की एंड में दोस्तों Realme एक और फ़ोन लाने वाला है Realme X T seven thirty G के नाम से। इस फ़ोन का लॉन्च डेट जो है दोस्तों सामने निकल के आ गया है और ये फ़ोन इंडिया में सत्रह दिसंबर को लॉन्च होगा। साथ में आपको बता दें कि कुछ और प्रोडक्ट्स जो हैं वो भी लॉन्च होते हुए आपको इस लॉन्च इवेंट में देखने को मिलेंगे। तो इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं कि Realme X T seven thirty G में क्या कुछ खास आपको मिलने वाला है, ये Realme X T से कितना अलग होने वाला है और कौन कौन से प्रोडक्ट जो हैं आपको लॉन्च होते हुए देखने को मिल जाएंगे सत्रह दिसंबर को और इनकी प्राइस क्या हो सकती है। सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश करूंगा। तो चलिए हमारे इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं Realme X T seven thirty G के बारे में। दोस्तों Realme X T और Realme X T seven thirty G में लगभग तीन चार चीज़ें जो है आपको अलग देखने को मिलेगी। सबसे पहला जो डिफरेंस देखने को मिलेगा वो फ्रंट कैमरा में देखने को मिलेगा। Realme X T आता है सिक्सटीन मेगापिक्सल के फ्रंट कैमरा के साथ, लेकिन Realme X T seven thirty G में हमें थर्टी टू मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा। यानी जो कैमरा की क्वालिटी होगी फ्रंट कैमरा की वो बेटर हमें Realme X T seven thirty G में देखने को मिलेगी। उसके अलावा दोस्तों रियर कैमरा से आप Realme X T seven thirty G का पोर्ट्रेट वीडियो शूट कर सकते हैं। जैसे कि हम डी एस एल आर में शूट करते हैं ना, बैकग्राउंड जो वीडियो का ब्लर होता है, तो कुछ इसी तरह का वीडियो जो है रिकॉर्ड कर पाएंगे आप Realme X T seven thirty G से। उसके बाद अगर दोस्तों मैं आपसे बात करूं आगे और डिफरेंस की, तो वो होने वाला है दोस्तों इसके चार्जर को लेके। Realme X T में हमें बीस वाट का फास्ट चार्जर देखने को मिलता है और Realme X T seven thirty G में हमें तीस वाट का फास्ट चार्जर देखने को मिलेगा। यानी जो चार्जिंग स्पीड होगी वो Realme X T से बेटर हम लोग को देखने को मिलेगी और लगभग एक घंटा पाँच मिनट दस मिनट में आपका बैटरी जो है फुल्ली चार्ज हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगला जो मेन डिफरेंस होने वाला है Realme X T और Realme X T seven thirty G में, वो होने वाला है परफॉर्मेंस को लेके। Realme X T में हमें सेवन वन टू का स्नैपड्रैगन का चिपसेट देखने को मिलता है, लेकिन Realme X T seven thirty G आने वाला है Snapdragon seven thirty G chipset के साथ में, जो गेमिंग के लिए दोस्तों बहुत अच्छा प्रोसेसर है और परफॉर्मेंस भी यहाँ पे आपको काफी कमाल की देखने को मिल जाएगी। तो ओवरऑल ये चार डिफरेंस जो है आपको देखने को मिलेंगे। पहला तो कैमरा में आप पोर्ट्रेट वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे, फ्रंट कैमरा बेटर होगा, चार्जिंग स्पीड आपको अच्छी देखने को मिलेगी और साथ में प्रोसेसर जो होगा वो दमदार होगा Realme X T seven thirty G का। तो यही कुछ डिफरेंस के साथ जो है Realme X T seven thirty G सत्रह दिसंबर को लॉन्च होने वाला है। और अगर मैं बात करूँ आपसे इसके प्राइस को लेके, तो लीक्स के अकॉर्डिंग दोस्तों ऐसा बताया जा रहा है कि ये जो फोन है लगभग सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानबे रुपये की प्राइस में लॉन्च हो सकता है, छः जी बी रैम चौंसठ जी बी स्टोरेज के साथ में।
तो ये तो हुई दोस्तों Realme X T seven thirty G की बात। इसके अलावा दोस्तों और एक प्रोडक्ट है जो कंफर्म है लॉन्च होगा, वो है Realme का ट्रू वायरलेस ईयरबड। दोस्तों इसकी प्राइस ना मैं आपको बता दूं तीन हज़ार से पाँच हज़ार के बीच में हो सकती है, जहां पे आपको काफ़ी अच्छा बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। और ये जो है तीन कलर में अवेलेबल होने वाला है, एक तो होने वाला है ब्लैक, उसके बाद व्हाइट और येलो कलर में। ये खुद कंपनी ने कंफर्म कर दिया है। तो सत्रह दिसंबर को ये भी लॉन्च होगा और इसकी जो प्राइस है लगभग तीन हज़ार से पाँच हज़ार के बीच में हो सकती है। इसके अलावा दोस्तों एक और फ़ोन है जो लॉन्च हो सकता है सत्रह दिसंबर को Realme five i नाम से। इसके कुछ लीक्स सामने निकल के आए हैं जहां से पता चल रहा है कि Realme five i नाम का एक डिवाइस जो है B I S certification website में इंडिया के देखा गया है, लेकिन यहां पे कोई भी स्पेसिफिकेशन सामने निकल के नहीं आई है कि इस फोन में क्या कुछ खास मिलेगा, क्या नया होगा, क्या पुराना होगा। लेकिन जैसा कि इसका नाम Realme five i है तो मुझे लगता है ये एक डाउनग्रेड वर्जन होने वाला है Realme five का, जैसा हमने Realme three आई में देखा था। Realme three आई जो है Realme three का ही डाउनग्रेड वर्जन था, जिसमें उसकी प्राइस जो है कम कर दी गई थी। तो ऐसे में मुझे लगता है कि Realme five i जो है ये लगभग आठ हज़ार की प्राइस में लॉन्च हो सकता है, अच्छी बैटरी लाइफ के साथ, अच्छा कैमरा के साथ। तो यही कुछ चीज़ें हैं दोस्तों जो Realme launch कर सकता है सत्रह दिसंबर को। दोस्तों सबसे ज़्यादा जो मैं एक्साइटेड हूँ वो हो Realme X T seven thirty G को लेके। अगर इसकी प्राइस सत्रह अठारह हज़ार रुपये होती है छः जी बी रैम चौंसठ जी बी स्टोरेज की, तो ये काफ़ी अच्छी डील हो सकती है। बाकी दोस्तों आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि क्या आप Realme X T seven thirty G को लेकर एक्साइटेड हो। अगर एक्साइटेड हो तो मुझे कमेंट जरूर करना और बताना कि आपको क्या लगता है इस फोन की प्राइस क्या हो सकती है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दें। मैं मिलता हूँ आने वाले अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए एंजॉय कीजिए।